नमस्कार दोस्त, मैं Manish Verma, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज बात करने वाले हैं, टॉपिक आपको दिख रहा होगा, ये हमारे दोस्तों लिबर्टी का प्रतीक क्या है, स्टेचू ऑफ लिबर्टी कहाँ पे है, अमेरिका के दोस्तों न्यूयॉर्क के अंदर है। लेकिन टॉपिक हमारा इसी से रिलेटेड होने वाला है, पॉजिटिव एंड नेगेटिव लिबर्टी, यानी कि लिबर्टी किसे कहते हैं, स्वतंत्रता किसे कहते हैं, आखिर असली आजादी किसे कहा जाता है। आज के वीडियो के अंदर इस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। बेसिकली दोस्तों आज की ये जो टॉपिक है ये बीए प्रोग्राम सेमेस्टर फर्स्ट के जो बच्चे हैं दोस्त, जो बच्चे बीए प्रोग्राम सेमेस्टर फर्स्ट में हैं उनका सेकंड चैप्टर है, ठीक है, उनका सेकंड चैप्टर है। क्यों? क्योंकि फर्स्ट चैप्टर के दोस्तों वीडियो ऑलरेडी आ चुकी है, what is political theory and its relevance, ठीक है, चैनल पे जाके चेकआउट कर सकते हो। ये सेकंड चैप्टर होने वाला है BA programme, BA programme political science chapter number two है, यानी कि यूनिट टू का सेकंड चैप्टर दोस्तों ये। प्लस ये चैप्टर जो एनयूएस के स्टूडेंट है उनके अंदर भी है, जो सीबीएसई के स्टूडेंट है क्लास इलेवेंथ में उनमें भी है, प्लस जो किसी भी तमाम बोर्ड्स के अंदर है उनके लिए भी है। आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो दोस्तों थ्योरी का एक बहुत बड़ा पार्ट होता है पॉलिटिकल थ्योरी का, कौन सा, लिबर्टी, किसे कहते हैं आखिर आजादी। तो दोस्तों हम इसको समझेंगे आज, फटाफट सारे ज्वाइन हो जाओ, ठीक है। सनाथ जी आज संडे है, संडे को क्लास नहीं लगती एनएस वाले बच्चों की, ठीक है, संडे को कोई क्लास नहीं, हमेशा वर्किंग डे में। हाँ, आप चाहते हो तो ये क्लास ले सकते हो जो कि सभी बच्चों के लिए है, ठीक है। चलिए हम्म, फटाफट सारे बच्चे को ज्वाइन हो जाए ताकि आज की क्लास को मैं स्टार्ट कर पाऊं। टॉपिक का नाम क्या है हमारा, पॉजिटिव एंड नेगेटिव लिबर्टी, स्वतंत्रता, आखिर असली स्वतंत्रता क्या है। बीए प्रोग्राम सेकंड सेमेस्टर नहीं दोस्तों, फर्स्ट सेमेस्टर, ठीक है, चैप्टर सेकंड है। चलिए बात करते हैं आज टॉपिक को हम, ठीक है। चलिए तो टॉपिक करें दोस्तों स्टार्ट एज it, चलिए क्लियर है भाई फिर। हाँ, अब आते हैं अपने टॉपिक ऊपर, यानी कि दोस्त लिबर्टी कहते किसे हैं, ठीक है। चलिए ठीक है। हाँ, तो लिबर्टी का मतलब क्या होता है, सबसे पहले टॉपिक की स्टार्टिंग दोस्त हमेशा हम इंट्रोडक्शन से करते हैं। तो जो बच्चे बीए प्रोग्राम सेमेस्टर फर्स्ट के अंदर उनके लिए तो स्पेशली वीडियो दोस्त आएंगी, सेकंड सेकंड चैप्टर है। प्लस जो सीबीएसई वाले हैं, जो एनयूएस वाले हैं, सभी बच्चों को ये वीडियो देखनी चाहिए क्योंकि उनका सिलेबस में कहीं ना कहीं दोस्तों ये टॉपिक है। पहले हम पहले बात करते हैं स्वतंत्रता यानी कि जो लिबर्टी है उसका छोटा सा इंट्रोडक्शन, ताकि ताकि आपको टॉपिक समझ में आ जाए। मैं इसके ऊपर आने से पहले अपने शब्दों में बताऊंगा ताकि टॉपिक समझ में आ जाए। आखिर स्वतंत्रता का मतलब क्या होता है, क्या किसी कानून के द्वारा हमें लिबर्टी मिला है या कानून के द्वारा नहीं मिला है? क्यों ना दोस्त पहले हम इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जाने ताकि टॉपिक हमें समझ में आ जाए। दुनिया के दोस्तों तमाम देशों ने अपने लिबर्टी को लेने के लिए, स्वतंत्रता पाने के लिए काफी संघर्ष किया और इसमें भारत भी अछूता नहीं रहा, हम इस बात को जानते हैं। दोस्त एक बात आपको यहाँ पे हमेशा याद रखना चाहिए, लिबर्टी के लिए सभी देशों ने क्या किया है, है दोस्त? लिबर्टी के लिए सभी देशों ने दोस्तों संघर्ष किया है, सभी देशों ने, चाहे कोई सा भी देश हो, चाहे दोस्त आपका वो अमेरिका हो, चाहे वो आपका इंडिया हो, चाहे वो आपका वेस्टर्न कंट्री हो, चाहे वो आपका एशियन कंट्री हो, सभी देश कहीं ना कहीं लिबर्टी के लिए बहुत ज्यादा अपना स्ट्रगल किया है। कोई भी अछूता नहीं रहा। अमेरिकन, अफ्रीकन, एशियन, ऑलमोस्ट सभी कंट्रीज ने, दुनिया के तमाम दोस्तों सौ से ज्यादा कंट्री तो ब्रिटेन के गुलाम थे, तो कहीं ना कहीं सबने किया है स्ट्रगल। तो ये तो क्लियर दोस्त यहाँ पे। चलिए अब यहाँ पे एक चीज समझते हैं हम। दुनिया के अंदर सबसे पहले आजादी के लिए दोस्त अमेरिका ने संघर्ष किया 4 जुलाई। ये सब टॉपिक इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको ये पता चले कि इंडिपेंडेंस, ये जो लिबर्टी है, इसकी मांग स्टार्ट कहां से हुई, जितने भी जो स्ट्रगल हुए पहले इनके बारे में समझो आप। 4 जुलाई को दोस्त अमेरिका इंग्लैंड से यानी कि ब्रिटेन से आजाद होता है। 4 जुलाई 1776 को इंडिपेंडेंस मिलती है अमेरिका को। टोटल दोस्त उस समय अमेरिका के अंदर 13 स्टेट हुआ करते थे, मिलके 13 स्टेट को मिलके बनाया गया था। बोस्टन की चाय पार्टी का घटना सुना होगा आपने। उस समय दोस्त अमेरिका आजाद हुआ था, उस समय अमेरिका आजाद हुआ था। क्लियर है? अब जाके दोस्त ये हुआ, अमेरिका तो आजाद हो गया। 1789 में जाके फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था। फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ जिसमें सबसे पहले right to right to liberty, सबसे पहले right to liberty, right to property and right to fraternity, यानी कि लाइफ किसकी बात हुई यहाँ पे? प्रॉपर्टी की बात हुई, हाँ, संपत्ति की, स्वतंत्रता की और बंधुत्व की। लिबर्टी, प्रॉपर्टी, फर्टर्निटी, इन तीनों की दोस्तों डिमांड सबसे पहले फ्रांस के लोगों ने की, यानी कि फ्रेंच रेवोल्यूशन में हुई, फ्रांस के लोगों ने करी। तो इससे दोस्त यहाँ पे क्या प्रॉपर्टी का राइट एंड लिबर्टी का एंड थर्ड कौन सा फर्टर्निटी का, इसका मतलब होता है एकता, यूनिटी बनाकर रखना। ये तीनों दोस्तों सबसे पहले फ्रेंच रेवोल्यूशन में निकल कर आए, दुनिया के तमाम देशों ने लिया। और आखिरकार जो भारत हमारा भी देश भाई, हमने दोस्त जो प्रॉपर्टी का एंड राइट टू लिया लाइफ जो है एंड फर्टर्निटी है, ये कहीं ना कहीं दोस्त हमने यानी कि property, right to liberty and right to fraternity, ये दोस्तों ये तीनों चीज जो है ये हमने फ्रेंच के रेवोल्यूशन से ही लिया है, भारत के अंदर भी, भारत के संविधान ने भी यहीं से लिया है। इसके बाद दोस्त और भी तमाम जितने भी कंट्रीज हैं धीरे धीरे करके आजादी के लिए संघर्ष होता स्टार्ट हुआ। हाँ, उपनिवेशों के लिए ब्रिटेन वगैरह, फ्रांस वगैरह, पुर्तगाल, जर्मनी, इन सभी कंट्री ने विश्व के तमाम कंट्री को अपने गुलाम बनाने के लिए काफी सारे कोशिश करे और गुलाम भी बनाया। और दोस्त इस तरीके से अफ्रीका और एशिया के कंट्री ने काफी संघर्ष किया इंडिपेंडेंस के लिए। ये तो बात हो गई अपने ही देश को आजाद करवाने के लिए विदेशियों से, ये तो इसकी बात हो गई। अब ये बात करते हैं हम कि इंडिविजुअल रूप से, इंडिविजुअल रूप से दोस्त हम सभी इंसान क्या है, इंडिपेंडेंट है, हम सभी के पास लिबर्टी है। आपका क्या कहना है कि जो ये लिबर्टी है क्या ये किसी गवर्नमेंट ने दिया है हमें?
या क्या किसी इंसान, क्या दोस्तों किसी पर्सन ने दिया है हमें ये, ये लिबर्टी है, या इसने भी नहीं दिया, या इसने भी नहीं दिया, या हमें दोस्त ये गॉड ने दिया है, या हमें ये भगवान ने दिया है? आपका क्या कहना है जब दोस्तों मैं आपसे पूछूँ, है? बिल्कुल बिल्कुल, तो हमें ये किसने दिया है, क्या समझ में आ रहा है आपको? यानी कि दोस्तों ये जो हमारे पास राइट टू लिबर्टी है, इसका मतलब होता है सिंपल स्वतंत्रता, ये दिया किसने हमें, बताओ जरा एक बार, किसने दिया हमें ये right to freedom, right to free remove quality of, बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन ये किसने दिया, सोचो जरा एक बार। अगर मैं आपसे पूछूं ये किसने दिया ये राइट हमें, गॉड ने दिया, नेचर ने दिया। शहनाज खान जी वेरी गुड, बिल्कुल, ये तो हमें नेचर ने दिया, ये तो हमें गॉड ने दिया, ये हमें सरकार ने थोड़ी दिया है। सरकार तो कहीं ना कहीं और ज्यादा उसके ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगा रही है। अगर देखा जाए तो, अगर एक्चुअल मायने में अगर देखा जाए तो लिबर्टी, मान लो आज मैं थोड़ा आपको एग्जांपल देता हूँ, टॉपिक दोस्तों अभी मैं आया नहीं हूँ, मैं पहले अभी इंट्रोडक्शन पे चल रहा हूँ, ठीक है, कंसेप्ट समझ में आ जाएगा, टॉपिक अपने आप समझ डालोगे। लिबर्टी का जो राइट है ये किसी भी पर्सन ने, किसी भी गवर्नमेंट ने दिया नहीं है। गवर्नमेंट और पर्सन ने इंडिविजुअल रूप से पर्सन के राइट पे कहीं ना कहीं रेस्ट्रिक्शन लगाया है। क्या करना है ये नहीं बताया, क्या नहीं करना ये बताया है, और क्या करना है ये बताया है। इससे ये पता चल गया कि हमें क्या नहीं करना। I hope कि आप मेरी बातों को समझ रहे हो, मैं यहाँ पे कहना क्या चाहता हूँ। यहाँ पे ये हुआ। तो इस तरीके से अगर हम बात करें तो पहले के एंशिएंट पीरियड के अंदर, एंशिएंट वर्ल्ड की भी बात करूं मैं, तो इतना लिबर्टी लोगों को नहीं हुआ करता था। क्यों? क्योंकि वहां पे राजाओं का शासन हुआ करता था और मोस्टली राजा डिक्टेटर हुआ करते थे। इतिहास में दोस्त हम सबने ये जान रखा है। मिडिएवल पीरियड में आए तो ऐसा ही सिस्टम था। मॉडर्न पीरियड में आए तो दोस्तों अभी पूरे देश को गुलाम बनाने की बात चलने लग गई। इस तरीके से एक ऐसा वर्ड लिबर्टी या फ्रीडम उसको मैं कहूँ, एक ऐसा वर्ड फ्रीडम जो इंसानों के लिए काफी ज्यादा ही important रहा है। क्यों? क्योंकि इसको अचीव करने के लिए लोगों ने काफी स्ट्रगल किया है और आज भी, भी स्ट्रगल कर रहा है। आज भी दोस्त काफी सारी ऐसी कम्युनिटी है, एक इंडिविजुअल कम्युनिटी की बात कर रहा हूँ, जो अपने फ्रीडम के लिए, पर्टिकुलर एक अपने फ्रीडम के लिए काफी स्ट्रगल कर रहे हैं। सच बात है दोस्तों, ये कहीं ना कहीं एक आज फेमिनिस्ट डिमांड उठाते हैं महिलाओं की फ्रीडम के लिए, जो कि एक जायज सी बात है। आदिवासी अपने लिए मांग उठाते हैं। तो दोस्तों एक बात करें तो हम यानी कि for the birth of women, है ना, धरती पे तो जैसे इंसान आया उससे बाद से ही दोस्त हम आगे से देखें तो इंसान ने शुरुआत से लेके अब तक की बात स्ट्रगल फॉर फ्रीडम है, स्ट्रगल फॉर फ्रीडम है। यानी कि फ्रीडम एक ऐसा वर्ड है जो कि इंसान शुरुआत से लेके आज तक हमेशा संघर्ष करते रहे।
क्लियर है? आज शुरुआत से लेके आज तक इंसान इसके लिए स्ट्रगल कर रहा है। टॉपिक पर आते हैं ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। आप पहले बात करते हैं दोस्तों, ये जो लिबर्टी वर्ड है, लिबर्टी, इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। ये जो लिबर्टी वर्ड है इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पे दोस्त पहले एक चीज समझाता हूँ मैं आपको, इंट्रोडक्शन समझते हैं। देखो लिबर्टी इज डिराइव्ड, ये लिबर्टी वर्ड कहाँ से लिया गया है? ये एक लैटिन का वर्ड है जो कि लिवर से लिया गया है। किससे लिया गया है? लिवर से लिबर्टी वर्ड निकला है, जो कि एक लैटिन का वर्ड है। इसका मतलब होता है फ्री या इंडिपेंडेंट। लिवर का मतलब क्या होता है? फ्री और independent. The concept of liberty occupies a very important place in civics. इस तरीके से जो आपका सिविक्स है, जो आपका राजनीतिक है, उसमें काफी ज्यादा important आपका रोल निभाता है क्या? हम्म, लिबर्टी। और इस तरीके से लिबर्टी वर्ड का मतलब क्या हुआ? फ्री और इंडिपेंडेंट, यानी कि विदाउट रेस्ट्रिक्शन। सिंपल कहूं तो विदाउट रेस्ट्रिक्शन, ये होता है दोस्त लिबर्टी का मतलब यहाँ पे। तो यहाँ पे ये जो लिबर्टी का मतलब निकल के आया कि विदाउट रेस्ट्रिक्शन, लेकिन ये भी वर्ड जो है अगर हम इसकी थ्योरी को मान लें कि विदाउट रेस्ट्रिक्शन, तो दोस्त ये भी कहना गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक सभ्य समाज में, एक सिविलाइज सोसाइटी के अंदर विदाउट रेस्ट्रिक्शन होना भी जायज नहीं है। अभी इसको समझेंगे हम कि क्यों, क्यों इसीलिए तो हमने लिबर्टी को नेगेटिव और पॉजिटिव में डिवाइड कर दिया आगे चल के। अभी दोस्त आगे चल के बात आएगी कहाँ पे क्या हुआ। सेकंड लाइन में दोस्तों क्या कहा जा रहा है, it has made powerful appeal to every man is barrier. मतलब कि जितने भी दोस्तों किसी भी एज के जो भी लोग होते हैं उनके लिए काफी ज्यादा important है, है ना। और it is the source of many wars and revolutions. दोस्तों इसको हम, हम समझ चुके हैं पहले ही, क्योंकि लिबर्टी है या दोस्तों जो आपका फ्रीडम है, ये ऐसे मतलब गांधी जी ने कहा नहीं था कि स्वतंत्रता खैरात में नहीं मिलती, इसके लिए काफी संघर्ष करना पड़ता है। लिबर्टी दोस्तों फ्री फंड में नहीं मिल जाती, इसके लिए काफी स्ट्रगल करना पड़ता है। सेम बात है। तो लिबर्टी का दोस्तों सोर्स क्या हुआ? Many wars and revolution. Clear है यहाँ पे? In the name of liberty war, war, battles, revolution, struggle have taken place in the history of mankind. तो दोस्तों मानव इतिहास के पूरे हिस्ट्री को उठा कर देखें हम तो कहीं ना कहीं सिर्फ लिबर्टी के लिए वॉर किए गए, बैटल्स किए गए, रेवोल्यूशन किए गए, है ना दोस्तों। American revolution, French revolution, Russian revolution है, ग्लोरियस रेवोल्यूशन, कई सारे रेवोल्यूशन हुआ। फिर इंडियंस के दोस्तों एशिया, एशियन कंट्रीज हो गए, अफ्रीकन कंट्रीज हो गए, लैटिन अमेरिकन कंट्रीज हो गए, ये सभी कंट्रीज ने कहीं ना कहीं वेस्टर्न कंट्रीज से या यूरोपियन कंट्रीज से है इंडिपेंडेंट लेने के स्ट्रगल किया है, चाहे साउथ ईस्ट के कंट्रीज हो गए। क्लियर दोस्त, यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं है। तो ये वर्ड किस तरीके से हमारे लाइफ में important होता चला गया, यहाँ पे ये देख रहे हैं हम। Liberty means the unrestricted freedom. देखो यहाँ पे एक वर्ड निकल के आया, अनरेस्ट्रिक्टेड फ्रीडम। अब इस वर्ड को हम समझने की पूरी कोशिश करें तो सोचो जरा एक बार कि एक भी रेस्ट्रिक्शन ना हो इंसानों पे, मेरे ऊपर, आपके ऊपर, किसी के ऊपर भी ना हो, कोई सब रेस्ट्रिक्शन ना हो, तो एक प्रकार से दोस्त ये भी फ्रीडम नहीं है।
क्यों? अब इंसान कोई ऐसा काम कर रहा है जिसका गलत प्रभाव, जिसका गलत इफेक्ट दूसरे पे पड़ रहा है, तो इसमें उसके वजह से मेरी फ्रीडम को खतरा हो रहा है। तो अनरेस्ट्रिक्टेड फ्रीडम का दोस्तों जो थ्योरी है, कहीं ना कहीं दोस्तों ये गलत हो जा रहा है, क्योंकि फ्रीडम का मतलब मैक्सिमम फ्रीडम नहीं है या मतलब जो मर्जी चाहे वो करते जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। इसको समझना, थ्योरी को, कंसेप्ट को समझना, मैं कहना क्या चाहता हूँ। फ्रीडम का मतलब होता है आप वो कर सकते हो जो आप चाहते हो, बस इस बात को ध्यान रखते हुए कि आपके काम से किसी दूसरे को कोई भी गलत इफेक्ट ना पड़े। Is that clear? Did you get my point? समझे आप पे? ठीक है, क्लियर है? बिल्कुल बिल्कुल, किसी को मार देंगे ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे समझ में आया? Did you get my point? ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये समझना है, है ना। तो देखो यहाँ पे लाइन कहा भी गया है कि what this sort of unrestricted liberty is not possible in society, है ना। अगर दोस्त, हाँ कोकब जी, ये बीए पॉलिटिकल साइंस की क्लासेस चल रही है अभी, अभी क्लासेस आपको लेनी है, ठीक है। कल नहीं हो पाई थी किसी रीजन से, बट आज हो रही है, ठीक। हाँ, तो ये क्या है, तो अनरेस्ट्रिक्टेड की हम बात करेंगे लिबर्टी की, तो कहीं ये सोसाइटी के अंदर पॉसिबल है ही नहीं। रेस्ट्रिक्शन भी होना चाहिए जहाँ पे भी नेसेसरी हो, ठीक है, नेसेसरी रेस्ट्रिक्शन होना ही चाहिए। क्लियर है? चलिए, वेरी गुड, बहुत अच्छा। तो ये रहा हमारा टॉपिक का इंट्रोडक्शन। अब यहाँ पे हम समझ पा रहे हैं कि वाकई में आजादी या स्वतंत्रता कहता है कैसे। आजादी सबको है और किसी गवर्नमेंट ने नहीं दी दोस्त, मैं फिर से बता रहा हूँ, आजादी किसी भी इंसान ने, किसी गवर्नमेंट ने नहीं दी, आजादी हमें बाय नेचुरल मिली है। कहता नहीं है जोन लोग, जोन लोग क्या कहता है कि right to life, right to liberty और राइट टू लिबर्टी है, right to life, right to property और राइट टू लिबर्टी। ये तीन राइट्स ऐसे हैं जो हमें किसी इंसान ने नहीं दी दोस्तों। ये भगवान, गॉड या अल्लाह, वाहेगुरु, जो भी दोस्त कह सकते हो, हमें ऊपर वाले ने नहीं, ऊपर वालों ने दिए ये राइट्स। तो हम कुछ भी करें, बट स्टेट इसलिए आया ताकि हमारे राइट्स कुछ ऐसे हैं उस पर वो रेस्ट्रिक्शन लगाए जिसका वजह से किसी और को कोई परेशानी ना हो। समझे? यहाँ पे इस तरीके से आपको ये टॉपिक को समझना है। Is that clear? Clear है? चलिए आपको यहाँ पे ये समझना है। अब हम थोड़ी सी बात करते हैं। देखो, जब भी मैंने आपको बताया है, जब आप पहले टॉपिक का इंट्रोडक्शन दे दोगे, देन आपको थिंकर्स के व्यूज बताने होंगे। अगर आपने मार्क्स मैक्सिमम लाना है, ध्यान रखना, तो आपको आप थिंकर्स के व्यूज देने होंगे। यहाँ पे दोस्त एक थिंकर आता है जिसका नाम क्या है, जे एल ल्यूकस है। दोनों लैंग्वेज को लेकर चलेंगे हम ताकि किसी को दिक्कत ना हो। जे एल ल्यूकस, इसकी ये बुक है प्रिंसिपल ऑफ पॉलिटिक्स। दोस्त इसकी बुक है, कौन है ये दोस्तों? बंदा है जिसका नाम है जे एल ल्यूकस। इसकी बुक का नाम है द प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटिक्स। इसने इसके अंदर बताया है कि स्वतंत्रता का तात्विक अर्थ, स्वतंत्रता या जो, जो फ्रीडम है, जो आपका लिबर्टी है, इसका एक्चुअल मीनिंग पता क्या है कि विवेकशील करता। विवेकशील का मतलब क्या होता है? जो रैशनल क्रिएचर है दोस्त, जिसके पास बुद्धि होता है, हम सबके पास माइंड है, कहीं ना कहीं बुद्धि है, वो जो कुछ करना चाहे, जो भी उसको अच्छा लगे वो वो कर सकता है। उसके कार्यकलाप पर बाहर से कोई भी रेस्ट्रिक्शन ना हो, कोई भी आउटर से कोई भी रेस्ट्रिक्शन ना हो, यानी कि द प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटिक्स इस, इसकी बुक का नाम है। तो दोस्त हमेशा आपको याद रखना है थिंकर के नाम, साथ उसकी बुक्स का नाम, प्लस उसने जो कहा है। अगर आप एज इट इज सेम ऐसे तरीके से इन्वर्टेड कॉमा लगा के लिखते हो, बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे, गारंटी मैं देता हूँ। समझे दोस्त, यहाँ पे the fundamental meaning of freedom is that the prudent, यानी कि जो लोग, जो काम करने वाला है, लोग prudent is able to do whatever he thinks, वो सब कुछ कर सकता है जो वो सोच सकता है, है ना, जो वो चाहे वो कर सकता है ना। इज बेस्ट, जो उसके लिए ठीक है, जो उसके लिए बेस्ट है। And any restrictions outside his work don't with it, उसके वर्क के ऊपर कोई बाहरी रेस्ट्रिक्शन वो गलत है, वो नहीं होना चाहिए। वो कौन कह रहा है? ल्यूकस कह रहा है। अब देखो यहाँ पे कहीं ना कहीं इन्होंने ये बिल्कुल भी नहीं कहा कि उन्होंने बस ये कह दिया कि बाहरी रेस्ट्रिक्शन वो गलत है, लेकिन किस प्रकार का रेस्ट्रिक्शन? अब मैं किसी का मर्डर करने जा रहा हूँ, है ना, अब पुलिस आके मुझे रोकेगी तो भाई नहीं रोको मत, क्यों? क्योंकि मेरे पास राइट टू फ्रीडम है। तो भाई दोस्तों ये हुआ ना गलत, तो ये तो गलत बात है यार। तो क्या पता भाई इनके अकॉर्डिंग ही थ्योरी रही, तो इन्होंने कहा ये फ्रीडम है, इनके अकॉर्डिंग ये फ्रीडम है, ठीक है। कौन है भाई? जे लुकस, इनकी शकल याद रखना ये क्या कहा है इन्होंने, ठीक है। चलिए अब, अब हम बात करते हैं सेकंड वाले बंदे की, जिनका नाम क्या है? मॉन्टेस्क्यू। नाम क्या है? मॉन्टेस्क्यू। दोस्तों इन्होंने पावर की डिवीजन की, पावर पे डिवीजन पे एक थ्योरी दी थी अमेरिकन रेवोल्यूशन के दौरान, तो उस समय ये काफी फेमस हो गए थे, ठीक है। क्या कह रही है? मॉन्टेस्क्यू ने कहा कि स्वतंत्रता के अलिखित, यानी कि स्वतंत्रता के अलावा ऐसा कोई भी थ्योरी नहीं है जिसने मानव के मस्तिष्क पे, मानव के दिमाग पे इतना ज्यादा प्रभाव डाला हो, है ना। अभी थोड़ी इन, अपनी लैंग्वेज इन्होंने क्या कहा है, स्वतंत्रता के अधि-, अलिखित किसी दूसरे शब्द ने मानव मस्तिष्क पर इतने विभिन्न या अधिक प्रभाव नहीं डाले हैं जितना किसने, लिबर्टी ने डाला है, ठीक है। Montesquieu said that no other word of freedom has so many different effects on the human mind, मानव के इसके ऊपर, ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए अब यहाँ पे आते हैं जॉन लॉक। दोस्त इनका नाम याद रखना, ठीक है। ये हो गया मॉन्टेस्क्यू, ये है दोस्तों आपके मॉन्टेस्क्यू। अब ये आते हैं जॉन लॉक। अब जॉन लॉक ने क्या कहा लिबर्टी के बारे में, आपको इसके बारे में बताना चाहिए। जॉन लॉक कहता है कि हर व्यक्ति को जीवन, right to life, liberty, right to liberty, स्वतंत्रता, एंड राइट टू प्रॉपर्टी। मैंने आपको बताया था ना ये जॉन लॉक है भाई, इसने नहीं कहा लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी, है ना, L L P, L L P, life liberty property, John Locke कह रहा है। ये जो अधिकार है ये प्रकृति ने दिया है, प्रकृति ने दिया, ये भगवान ने दिया, ये नेचुरली है, बाय नेचुरली है, ये किसी इंसान और किसी भगवान मतलब कि किसी गवर्नमेंट ने नहीं दिया, ये भगवान ने दिया है। ये कहना है जॉन लॉक का। अब ये राइट जो दिया है लोगों को, वो राइट इसलिए दिया गया है ताकि वो अपने आप को इंडिविजुअल उसे डेवलपमेंट कर सके।
ठीक है, अब लोगों ने क्या किया दोस्त, लोगों ने क्या किया, सभी लोग मिल गए और right to life, right to property और राइट टू लिबर्टी, इन तीनों राइट्स को प्रोटेक्शन देने के लिए कि ये तीनों दोस्तों जो राइट हैं इनको प्रोटेक्शन देने के लिए, है ना, ये तीनों राइट्स तो दोस्त किसी ने दिया नहीं है, तो भगवान ने दिया है, तो ये तीनों राइट तो हम सभी के पास है, सभी लोगों के पास है, पूरी दुनिया में जितने भी लोग हैं सभी के पास है, है ना, 7.8 बिलियन दोस्तों जो लोग हैं सभी के पास है। अब यहाँ पे क्या कहा गया कि सभी लोगों ने मिलकर क्या किया, एक स्टेट को बनाया, एक स्टेट को बनाया और स्टेट की को चलाने के लिए कुछ लोगों को चुनकर उनका चुनाव करके और उनको नेता बना दिया। अब स्टेट का मतलब ये हुआ कि लोगों ने इसको बनाया है किस लिए, ताकि वो स्टेट जो है वो इन राइट्स को प्रोटेक्शन दे सके। यानी कि समझ में आया यहाँ पे, स्टेट ने लोगों को नहीं बनाया, लोगों ने मिलकर एक स्टेट को बनाया है ताकि वो लोगों के इन राइट्स को प्रोटेक्शन दे सके। अगर वो स्टेट लोगों के इन राइट्स को प्रोटेक्शन नहीं दे सकता तो ऐसे स्टेट को बने रहने का, यानी कि उस स्टेट में जो गवर्नमेंट है उसको बने रहने का, या जो राजा है जो स्टेट को चला रहा है उसको हटाने का पूरा अधिकार होना चाहिए लोगों के पास। ये कहना है जॉन लॉक्स का। इसी थ्योरी को कहा जाता है कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी, सामाजिक समझौता सिद्धांत, सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी। इस बात को कहा जाता है सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी, सामाजिक समझौता सिद्धांत। क्लियर है? कब? जब लोगों ने मिलकर समझौता किया कि हम एक स्टेट बनाते हैं जो हमारे राइट्स को प्रोटेक्टिव रख सके। Is that clear? चलिए यहाँ पे वो समझ में आ गया। हाँ, अगर स्टेट ऐसा करने में फेल हो जाता है तो लोग मिलके विद्रोह, रिवील कर देंगे, है ना, और इसको हटा देंगे। ठीक है। हाँ, इससे पहले जो आपका जॉन लॉक है, जॉन लॉक से पहले दोस्तों एक थिंकर था, ठीक है, जॉन लॉक से पहले एक थिंकर था, ठीक है। उस थिंकर ने कहा, कहा था, उस जिसका नाम था दोस्तों होब्स, नाम सुना दोस्तों होगा आपने, होब्स। होब्स ने क्या कहा? होब्स, होब्स ने कहा नहीं, जो लोगों के पास जो अधिकार है ये बेशक नेचुरली है, है ना, लेकिन लोगों ने अगर एक बार जिसको स्टेट को बना दिया और उसको सरकार को बना दिया अपने राइट्स को प्रोटेक्टिव, प्रोटेक्टिव रखने के लिए, तो बस एक बार बना दिया तो बना दिया। अब वो राजा उसके राइट को प्रोटेक्टिव रखे या ना रखे, लोगों के पास ये राइट बिल्कुल होगा कि वो राजा को हटाए, यानी कि स्टेट को खत्म करे। इस तरीके से होब्स को बिल्कुल भी, यानी कि जो आपका लिबरलिज्म है थ्योरी, उसका जनक नहीं माना जाता। जॉन लॉक को उदारवाद का, लिबरलिज्म का फादर कहा जाता है। जॉन लॉक को लिबरलिज्म का फादर कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसने लिबर्टी को कहीं ना कहीं important दिया और कहीं इसने डिक्टेटर को जन्म नहीं दिया, डिक्टेटरशिप, तानाशाही को। क्योंकि इसने कहा कि स्टेट बात नहीं मानेगा, हटा दो, और इसने क्या कहा, नहीं। क्यों? देखो यहाँ पे जॉन लॉक से पहले ही आ चुका था, लेकिन इसकी थ्योरी गलत हो गई और इसकी थ्योरी ठीक हो गई, जो कि ये बाद में आया हुआ है। समझ में आया दोस्त यहाँ पे? Is it clear? Clear दोस्त यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है ना?
ठीक है, तो जॉन लॉक की जो तीन रही राइट कौन से, right to life, right to liberty और राइट टू प्रॉपर्टी, ये तीन राइट्स दोस्तों हैं जो जॉन लॉक के द्वारा बताए गए हैं, जो कि बाय नेचुरल है। अब आपका ये कहना है जीवन, हाँ भाई हमारी जिंदगी तो है, ठीक है, हम जीने का अधिकार है। स्वतंत्रता, हाँ भाई हमें कोई रेस्ट्रिक्शन ना हो, हमें कोई जबरदस्ती ना करे, ये हमारे पास राइट है। लेकिन आप कहोगे संपत्ति, जब धरती पे इंसान लोग आए थे तो उनके पास संपत्ति क्या थी भाई, जो अपनी संपत्ति को बचाने का अधिकार है। हो ना यार, बुड़बक हो ना यार, कोई लोग ऐसा सोच रहे होंगे, मुझे पता है। आपके पास क्या है इस समय? जब धरती पे हम आए थे हमारे पास क्या था? हमारे पास तो बदन पे कपड़े तक नहीं थे, हम तो नंगे रहा करते थे, याद हो तो। हमारे पास हमारा जो बॉडी है, हमारा दोस्तों जो शरीर है, हमारी वही तो प्रॉपर्टी है। तो तीनों वर्ड एक दूसरे से पूरा कंबाइन है, कंबाइन वर्ड है जो कि लोक्स कह रहा है यहाँ पे। तो हमारी जो प्रॉपर्टी, हमारी जो बॉडी है, हमारी जो शरीर है दोस्त, हमारे लिए वही प्रॉपर्टी है। क्यों? क्योंकि जितनी भी प्रॉपर्टी है वो शरीर ही बनाता है, समझे। तो स्टार्टिंग में उस समय कहा गया प्रॉपर्टी यही है। हाँ, आगे चल के जितने भी लोग आए, हमारी जो प्रॉपर्टी है वो सब हमारे राइट है। क्यों? क्योंकि उसको हमने ही कहीं ना कहीं अपने मेहनत से उसको लिया है या बनाया है इस तरीके से, ठीक है। तो ये लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी याद रखना, सेड बाय जॉन लॉक। चलिए अब क्या है, होब्स कहता है। होब्स कहता है कि स्वतंत्रता से अभी यही दोस्तों होब्स जिसके बारे में अभी मैंने बताया था, है ना, कि स्टेट को हटा नहीं जा सकता। अभी होब्स क्या कह रहा है कि स्वतंत्रता से अभिप्राय बाह्य बाधाओं की अनुपस्थिति, बाह्य बाधाएँ जो बाहरी रूप से जो भी रेस्ट्रिक्शन होती हैं, जो प्रॉब्लम्स होती है, उनकी पूरी एब्सेंस है, जो कि व्यक्ति की कोई भी काम करने की शक्ति को घटाती है। क्या कह रहा है दोस्तों होब्स? होब्स क्या कह रहा है यहाँ पे? होब्स कह रहा है freedom means absence of external barriers, यानी कि एक्सटर्नल रूप से जो भी बैरियर्स लग रहे हैं, जो कि पर्सन्स के किसी भी वर्क को क्या कर रही है, रिड्यूस कर रही है, वो गलत है। यानी कि मेरे काम करने पर या मैं जो कुछ कर रहा हूं और बाहर से कोई रेस्ट्रिक्शन ऐसी है जो मेरे काम करने के तरीकों को, मेरे काम करने की पावर को घटा रही है, तो ये फ्रीडम नहीं होगा, ठीक है। ये कहता है होब्स। इसलिए इंसान जो कर रहा है वो करे, बाहरी रूप से कोई रेस्ट्रिक्शन ना है। अब इंसान जो कर रहा है करे, तो भाई यहाँ तो दिक्कत है यार। डिसिप्लिन के साथ रहने के लिए, सिविलाइज समाज में, सिविलाइज सोसाइटी में रहने के लिए कुछ कानून तो फॉलो करने पड़ेंगे, ठीक है। इसलिए दोस्त इसकी थ्योरीज को हम Negative Liberty में रखते हैं, आगे पढ़ेंगे इसके बारे में, समझे। होब्स का यहाँ पे ये कहना है, होब्स का यहाँ पे ये कहना है, क्लियर है। चलिए एंड नेक्स्ट है अकॉर्डिंग टू हीगल। अब क्या नाम है? हीगल। हीगल के अनुसार क्या है? स्वतंत्रता का अर्थ है राज्य के कानूनों का पालन। अब यहाँ पे हीगल क्या कहता है दोस्तों, हीगल का नाम सुना होगा आपने, एक जो कार्ल मार्क्स है ना, कार्ल मार्क्स, उसका दोस्तों दोस्त था हीगल। हीगल क्या कहता है कि राज्य के कानूनों का पालन करना, यानी कि following the laws of the state, यानी कि जो स्टेट के लॉज हैं उसको फॉलो करना ही हमारा फ्रीडम है। एक्चुअली में यही, यही फ्रीडम है। स्टेट के द्वारा जो भी लॉज बनाए जा रहे हैं उसको भाई पालन करो, सही से रहो, तो हम डिसिप्लिन, डिसिप्लिन के साथ रहेंगे। स्टेट का पालन क्यों करें हम दोस्तों? हम सबने मिलकर स्टेट को बनाया है, तो कहीं ना कहीं जो पूरा जो स्टेट है वो हम खुद हैं, हमने तो उसको बनाया है। इसलिए हीगल का कहना है कि जो स्टेट है उसके लॉज का क्या करो, फॉलो करो। समझे दोस्त, क्लियर है? यहाँ पे इसमें ये कहा जा रहा है। नेक्स्ट क्या क्या है, अकॉर्डिंग टू मिल। अब दोस्तों मिल काफी important है यार, ये मिल काफी important बनता है, इसकी थ्योरी को काफी जरूरी माना गया है और इसको लिबर्टी में निगेटिव और पॉजिटिव दोनों में ही काउंट किया जाता है। ये क्या कहता है कि स्वतंत्रता के प्रत्येक व्यक्ति द्वारा अपनी मर्जी से अपना सुख ढूँढने का अवसर है, जितने देर वह दूसरे के इसी तरह से सुख ढूँढने में बाधा नहीं डालता। क्लियर है यहाँ पे? मिल के अनुसार मिल क्या कहता है कि freedom every person to find his own pleasure, अपने सुख को वो ढूंढे जब तक ढूंढे जब तक किसी और के काम में, है ना, डज नॉट हिंडर क्या अदर फ्रॉम फाइंडिंग क्या सिमिलर प्लेजर्स, यानी कि अपने लिए सुख ढूँढने में वो वहाँ तक ढूंढ सकता अपने लिए सुख, खुशी अपने लिए ढूंढे, बट वो इस बात का याद रहे अपने सुख को ढूँढने अपनी खुशी के लिए वो दूसरे की खुशी में कोई बाधा ना बने, दूसरे की खुशी में कोई रुकावट ना डाले वो। यहाँ पे दोस्त कहना है किसका, जे मिल का। दोस्तों मिल की एक बुक था 1971 में आई थी, इस बुक का नाम था ऑन लिबर्टी। ऑन दोस्त इसका नाम आपको याद रखना है, ठीक है। ऑन लिबर्टी अपनी बुक के अंदर दोस्त कह रहा है मिल, क्या कह रहा है, है कि हम जो भी काम चाहे वो कर सकते हैं, बट हमारे काम से किसी और को नुकसान ना हो, बस ये अपन इतना याद रखना, ठीक है। ऑन लिबर्टी दोस्तों इसके बुक का नाम है, है ना। एंड जिस जिसका बुक का नाम फेमस है उसका याद रखना, जैसे कि हॉब्स हो गया, है ना, एंड लोक हो गया, हॉब्स के दोस्तों बुक का नाम लिवियाथन हो गया। तो इस तरीके से आपको बुक का नाम याद रखना है ताकि important रहे और आपको याद भी रहे। यस करिश्मा जी, क्लियर है यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं। चलिए मिल के अनुसार भी हो गया। अब बात करते हैं हम टाइप्स ऑफ लिबर्टी। दोस्त हमने इंट्रोडक्शन भी देख लिया, हमने थिंकर्स के व्यूज भी देख लिए, अब बात करेंगे हम टाइप्स ऑफ लिबर्टी की बात करेंगे। अब लिबर्टी के टाइप्स हैं, there are two types of liberty, ठीक है। जैसे स्वतंत्रता का positive liberty and negative liberty. तो जो हमारा लिबर्टी है उसको टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है, निगेटिव और पॉजिटिव। ऐसा क्यों? अभी हमने ऊपर देखा कि जितने भी थिंकर्स हैं उन सभी के व्यूज कहीं ना कहीं अलग हैं, कोई कहीं सही है, कोई कहीं अपनी जगह गलत भी है।
तो जो इस समय गलत लग रहा है आपको उसी को दोस्त हमने निगेटिव में डाल दिया, और जो कहीं ना कहीं लग रहा है कि नहीं तो ठीक है उसको पॉजिटिव में डाल दिया। अब कैसे, अब यहाँ पे बात करेंगे। पहले हम ये जानते हैं कि हमने इसको डिवाइड किया ही क्यों और किसने किया इसको डिवाइड, यानी कि दोस्तों जो लिबर्टी की थ्योरी है उसको डिवाइड किसने किया है, पॉजिटिव में और नेगेटिव में। अभी दोस्त आपको यहाँ पे पहले ये समझना होगा ताकि आपको टॉपिक समझ में आ जाए। यहाँ पे दोस्त एक बंदे हैं जिनका नाम है इसियाह बर्लिन। क्या नाम है? इसियाह बर्लिन, है ना। इन्होंने क्या कहा, the fundamental sense of freedom is a freedom from chain. समझे, यानी कि फ्रीडम का मतलब है कहाँ से, चैन में बंदे ना हो हम, इम्प्रिजमेंट ना हो हम, हमें कैदी की तरह ना रखा जाए। फ्रॉम इंस्लेवमेंट बाय अदर्स, है ना। इनस्लेवमेंट, इंस्लेवमेंट लिखा होता है हमें मतलब गुलाम बना कर ना रखा जाए किसी तरीके से। The rest is extension of this sense और एल्स क्या है, है मेटाफेयर। इस तरीके से हमारे लिए क्या है वो इंडिपेंडेंट होगी हमारे, यानी कि हमें चैन बना के ना रखा जाए, हमें इम्प्रिजमेंट कैदी की तरह ना रखा जाए, हमें गुलाम बना के ना रखा जाए। यही हमारे लिए दोस्तों एक अच्छे से क्या है, लिबर्टी है। किसने कहा ये? इसे है बर्लिन ने कहा है। ये है दोस्तों, इससे है बर्लिन है, ये है, इससे है बर्लिन। क्लियर है? चलिए यहाँ पे समझ में आया आपको। अब हम समझते हैं कि नेगेटिव और पॉजिटिव लिबर्टी जो है आपका, ये कंसेप्ट कहाँ से आया। देखो सबसे पहले क्या हुआ दोस्तों, 1958 में, कब? 1958 में लिबरल फिलोसफर, ये दोस्तों एक लिबरल फिलोसफर है, है ना, यानी स्वतंत्रता के एक दार्शनिक हैं जो अपने विचार देते हैं, व्यूज देते हैं। कौन? इससे है बर्लिन। क्या नाम है? इससे है बर्लिन को दोस्तों कहा जाता है। डिलीवर्ड अ लेक्चर टाइटल, यानी कि दोस्तों एक लेक्चर दे रहे थे कहाँ पे, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर, और जो ये लेक्चर दे रहे थे उसका नाम क्या था, टू कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी। और यहीं से यानी कि जो ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर जो ये लेक्चर दे रहे थे और जिसका नाम था टू कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी, 1958 की बात है ये। क्या हुआ था उसी समय दोस्त एक कंसेप्ट निकल कर आया, टू कंसेप्ट, एक निगेटिव और एक पॉजिटिव। समझ में आया? इसे है बर्लिन के द्वारा 1958 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर जो टू कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी का स्वतंत्रता के दो धारणा, स्वतंत्रता के दो धारणाएं पे लेक्चर दिया गया, भाषण दिया गया, वहीं से ये कंसेप्ट निकल कर आया, वहीं से ये कंसेप्ट निकल कर आया। Is that clear? चलिए नेक्स्ट लाइन में क्या कह रहा है, it later became an influential essay in political philosophy. इसके बाद क्या हुआ दोस्तों, पूरी दुनिया में ये फैलता चला गया और लोग इस पे ऐसे लिखने, ऐसे के रूप में पढ़ने और काफी इसको इंपॉर्टेंस देने लग गए। Then developing two analytical categories of freedom, positive and negative. इस तरीके से पॉजिटिव और निगेटिव दोस्तों जो लिबर्टी है ये निकल कर आ पाया। आपको दोस्तों सिंपल ये याद रखना है। अब हम समझेंगे पहले कि पॉलिटिकल, पॉजिटिव लिबर्टी क्या होता है, Negative Liberty क्या होता है। पहले मैं आपको शब्दों में अपने बता देता हूँ कि कहते कैसे है, ठीक है। अभी दोस्तों हमने यहाँ पे पढ़ा कि स्टार्टिंग में क्या होता था, जब दोस्तों धरती बनी ही, हम सब धरती पे आए, उसके बाद थोड़े समय तक चलते चलते आए तो इंसान जो चाहे वो कर सकता था। अब उसकी मर्जी है वो, अब वो चाहे वो करे। अब चाहे वो स्टेट स्टेट तो दोस्तों कोई था ही नहीं पहले, स्टेट से पहले की बात है। इंसान कमा रहा है, खा रहा है, जा रहा है, पी रहा है, सो रहा है, बस सब कुछ अपनी लाइफ में करते जा रहा है। जैसे ही पॉपुलेशन बढ़ी, समाज में करप्शन, चोरी डकैती, मर्डर, ये सब बढ़ने स्टार्ट हो गए। लोगों को लगा भाई इन सबसे बचने के लिए क्यों ना हमें स्टेट बनाया जाए। लोगों ने मिलकर एक स्टेट बना दी जो लोगों का ध्यान रखेगा और इस तरह के, के जो काम है उनको रोकने का काम करेगा, जो भी गलत वगैरह काम हो रहे होंगे। इसी को सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी कहा जाता है, जब लोगों ने मिलकर स्टेट को बना दिया। इज that clear यहाँ पे? यहाँ पे तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद एक बात आई, जब स्टेट नहीं था तो उससे पहले के जो लोग हैं वो कहते थे कि यार जब स्टेट नहीं था तभी अच्छा था, हम सब मजे से रहते थे, हम सब जो चाहे वो करें, जिसकी लाठी उसकी भैंस, यानी कि जिसके पास पावर है, जिसके पास जो कुछ है, वो जो चाहे वो कुछ कर सकता है, उसके काम में कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं होगा। अब उनको वो आदत लगी रही जब स्टेट बन गया, किसकी है, विदाउट रेस्ट्रिक्शन रहने की, जिसको लेजिस फेयर के नाम से जाना जाता है इकोनॉमिक सेक्टर के अंदर है। एडम स्मिथ के द्वारा ये थ्योरी दी गई थी, लेजिस फेयर की थ्योरी, जिसमें क्या कहा गया कि इकोनॉमिक सेक्टर के अंदर तो स्टेट का बिल्कुल भी इंटरफेयर हो ही ना होना, बिल्कुल भी इंटरफेयर नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे समझते हैं हम पहले कि जैसे ही दोस्तों स्टेट बना तो ऐसे लोग जिन्होंने कहा कि इंसान जो चाहे वो करे, जो चाहे वो करे, वो उसकी मर्जी है, लेकिन स्टेट या स्टेट का कानून उस व्यक्ति के ऊपर या लोगों के ऊपर कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाएगी। That is known as negative liberty. Is that clear? Did you get my point? जल्दी बताओ। ऐसा काम जो इंसान कर रहा है जिसके ऊपर कोई भी कानून, कोई भी स्टेट किसी भी प्रकार का रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाएगी, that is known as negative liberty. Is that clear? जल्दी बताओ फटाफट। सिंपल समझ में आया? सिर्फ मेरी बातों को समझते जाए, टॉपिक आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये हुआ। अब आगे चल के समझ में आया लोगों को, नहीं यार अगर स्टेट कुछ भी नहीं करेगी, रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाएगी, तो इंसान तो किसी का भी मर्डर कर देगा, इंसान तो किसी का चोरी चकारी कर लेगा, किसी पे भी कुछ भी बोल देगा, कोई मतलब समाज में सोसाइटी में बहुत ज्यादा करप्शन, मगर इस तरीके से हम सभ्य कहाँ से कहलाएंगे, हम सिविलाइज्ड कहाँ से कहलाएंगे, कैसे हम सिविलाइज्ड हुए? फिर आगे चल के महसूस की गई, नहीं यार सोसाइटी के अंदर कानून का होना जरूरी है, कानून का होना जरूरी है। कुछ लोग ऐसे भी हुए जिन्होंने कहा कि नहीं, स्टेट कानून बनाए, लोगों को रेगुलेट करे। कुछ लोग ऐसे भी हुए स्टेट को जरूरी माना और स्टेट को बुरा भी माना। क्यों? क्योंकि स्टेट को इविल नेसेसरी कहा गया, नेसेसरी इविल भी कहा गया। नेसेसरी भी है और एक इविल भी है, ये बुरा भी है और ये जरूरी भी है। ये जरूरी इसलिए है क्योंकि ये कानून व्यवस्था बनाए रखता है, कानून को लिए जरूरी है। और ये बुरा इसलिए है दोस्त क्योंकि स्टेट के द्वारा लोगों के कार्यों में, लोगों के फ्रीडम में रेस्ट्रिक्शन या हस्तक्षेप, इंटरफेयर किया जाता है। इन थ्योरी को दोस्तों अभी अच्छे से समझेंगे हम। तो जिन्होंने कहा कि नहीं यार स्टेट का रेस्ट्रिक्शन होना चाहिए, यानी कि लाइफ जीना है हमें with कानून, ये हुए पॉजिटिव, पॉजिटिव लिबर्टी, स्वतंत्रता के जो, यानी कि जो सकारात्मक स्वतंत्रता को मानते हैं। और जो जिन्होंने कहा कि लाइफ जीना है विदाउट लॉ, ये हुए Negative Liberty. क्लियर है? नकारात्मक स्वतंत्रता। क्लियर है? कोई भी डाउट नहीं ना इसमें? तो नेगेटिव और पॉजिटिव में डिफरेंस क्या है, बस छोटा डिफरेंस आपको बहुत समझना है। अब यहाँ पे हम आते हैं, पहले अब इसके लैंग्वेज में समझते हैं हम, ठीक है। अभी जो दोस्तों आपको मैंने अपनी लैंग्वेज में समझा दिया ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। चलिए अब आते हैं जरा, अब समझते हैं थोड़ा ये थ्योरी क्या है, कह रहा है, है ना, थोड़ा क्योंकि आपको लिखना पड़ेगा ना एग्जाम में अच्छे तरीके से, तो समझते हैं हम। देखो यहाँ पे क्या कह रहा है भाई ये, यस, पहले हम बात करते हैं पॉजिटिव लिबर्टी की। किसकी? पॉजिटिव लिबर्टी की। It does not consist merely in the removal of restriction. तो ये थ्योरी रेस्ट्रिक्शन को रिमूव करने की पूरी तरीके से बात नहीं करता है, ठीक है। Liberty is best realized in the enjoyment of certain positive opportunities that are necessary for the development of possibility. है पर्सनैलिटी के लिए दोस्तों जो भी, यानी कि पर्सनैलिटी के लिए जो भी जरूरी है, विकास के लिए जो भी जरूरी है वो इंसान कर सकता है, ठीक है। यानी कि इसके अंदर हम क्या करते हैं, हम अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाते हुए हम अपनी पर्सनैलिटी को डेवलपमेंट करने की, यानी कि इंसान अपने व्यक्तित्व का विकास करने के लिए कानूनों को सहारा लेता है। क्लियर है? Positive liberty consist in providing opportunities to the individual where he is क्या है, अनकैपेसिटेड। यानी कि दोस्त यहाँ पे स्टेट का काम होता है, जो इंसान आगे नहीं बढ़ सकता, जो इंसान अपना डेवलपमेंट नहीं कर सकता, तो उस कंडीशन, यानी कि जो दोस्तों अनकैपेसिटेड है, यानी कि जिसके पास अपनी कैपेसिटी खुद की नहीं आगे बढ़ने की, तो उस कंडीशन में क्या होता है दोस्त, स्टेट क्या करती है, अपॉर्चुनिटी देती है कि ऐसे लोगों को आगे बढ़ने के लिए, समझे। जैसे आज अफर्मेटिव एक्शन है दोस्त, आज सरकार रोजगार एम्प्लॉयमेंट के लिए काम करती है, एफडीआई करती है, विदेशी कंपनी को भारत में लाती है, एमएनसी मल्टीनेशनल कंपनी होती है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होता है, ये सारी एक्टिविटीज हो जाती है। सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी, स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उससे देश के अंदर एम्प्लॉयमेंट लेकर आए। तो कहीं ना कहीं दोस्त ये क्या है, हमारा एक पॉजिटिव लिबर्टी है जहाँ पे सरकार का इंटरफेयर होता है लोगों को डेवलपमेंट करवाने में। क्लियर है?
है ना। अगर हम दोस्तों बात करें कि सोशियो इकोनॉमिक जो कंडीशन है उसमें सरकार का हेल्प होता है, बिल्कुल पूरे तरीके से दोस्तों सरकार का क्या होगा, हेल्प होगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्या है, लिबर्टी इज, यानी कि हम दोस्तों बात करें कि liberty in its positive aspects means removal of those constraints, यानी कि दोस्तों अगर हम पॉजिटिव एस्पेक्ट्स की बात करें तो ये बात करता है उन सभी एस्पेक्ट्स को रिमूव करने की, उन सभी प्रतिबंधों को या दोस्तों कहते हो कंस्ट्रेंट्स को रिमूव करने की, which obstruct the individual in his pursuit of happiness, यानी कि इंसान अपने खुशी के लिए अगर दूसरे के इंडिपेंडेंस को, दूसरे की फ्रीडम को दोस्तों नुकसान पहुंचाता है तो पॉजिटिव लिबर्टी इस कंडीशन में उस बंदे को ये काम करने से रोकता है। अब मान लो दोस्तों कल आपका एग्जाम है, आपके बगल में मैं रहता हूँ, मैं फुल दबा के डीजे बजा रहा हूँ, है, इस कंडीशन में क्या होगा, सोचो जरा एक बार, सोचो जरा क्या होगा। आप मैं, मैं अपने खुशी के लिए, मुझे अपने मजे लेना है तो आपका नुकसान करवा रहा हूँ, इस कंडीशन में दोस्तों आप मेरे पे केस ठोस सकते हो। क्यों? क्योंकि कानूनी लीगल राइट्स है आपके पास। क्लियर है कि इसको कहते हैं हम पॉजिटिव लिबर्टी, इसको कहते हैं हम positive liberty. Clear, did you get my point? चलिए वेरी गुड। नेक्स्ट क्या है, राइट्स आर नेसेसरी। अब दोस्तों यहाँ पे समझ, जो यहाँ पे बता क्या रहा है, राइट्स जो है वो काफी नेसेसरी है, कंडीशन फॉर लिबर्टी। जितने भी दोस्तों राइट है, अब देखो लिबर्टी को फुलफिल करने के लिए जस्टिस भी चाहिए, तो राइट टू जस्टिस भी आ गया, इक्वलिटी भी चाहिए तो राइट टू इक्वलिटी भी आ गया, राइट टू एजुकेशन भी चाहिए, है ना। तो जितने भी हमारे राइट्स हो जाते हैं ये सब आ जाता है इसके अंदर, है ना। द स्टेट मस्ट, और इस यानी कि पॉजिटिव लिबर्टी है उसके अंदर स्टेट काफी जरूरी है, स्टेट का होना बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि स्टेट ही है जो सभी लोगों को डिसिप्लिन के साथ बनाए रखता है और कानून व्यवस्था है, लॉ एंड ऑर्डर बनाए रखकर पूरे देश को, पूरे सिस्टम को सही से चलाता है। ठीक है, जो गलत करते हैं उसके साथ गलत करता है और जो ठीक करते हैं उसका ठीक किया जाता है। ये होता है आपका positive liberty. Regulate activities and provide opportunities. क्या करता है स्टेट, क्या करता है, सभी एक्टिविटीज को रेगुलेट करता है और अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है आगे बढ़ने के लिए, अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है। Is it clear? चलिए, द स्टेट मस्ट रिस्ट्रेंट्स। अब देखो यहाँ पे आ गया वही वाली बात कि स्टेट जो है वो वहां पे इंटरफेयर कर सकता है या दोस्तों उस पर रेस्ट्रिक्शन लगा सकता है, किस पे, those who obstruct social welfare, है ना, यानी कि जो हमें रोकता है, हमें विकास, यानी कि हमारे जो विकास में बाधक है, जो रुकावट है, उस पर वो खत्म करके ऐसा कंडीशन बनाएगा ताकि हमारा विकास हो। क्लियर है? चलिए, hence the state must create positive condition for the welfare of all.
सभी के वेलफेयर के लिए एक पॉजिटिव कंडीशन क्रिएट करने का ज़िम्मेदारी, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट को माना गया है। तो दोस्त सिंपल इससे हमें क्या समझ में आया कि स्टेट एक ऐसा एजेंट है जो लोगों के वेलफेयर के लिए social, economic, political and opportunity provide करने के लिए काम करता है। Provide opportunity for progress. Clear है यहाँ पे? ठीक है। अब पॉजिटिव लिबर्टी के अंदर याद रहे कानून व्यवस्था सब कुछ, जैसे आज के सिस्टम में हमारा ऐसा होता है जहाँ पे कोई इंसान गलत करेगा उसको कानून का डंडा दे दिया जाएगा। क्लियर है यहाँ पे, समझ में आ गया? अब हम पहले कहीं ना कहीं बात करते हैं थोड़ा जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं उनको भी समझा दे थोड़ा, ठीक है। स्वतंत्रता की सकारात्मक धारणा स्वतंत्रता को समाज, सामाजिक, आर्थिक परिस्थितियों, अधिकार, समानता और न्याय के साथ जोड़ती है। यानी कि दोस्तों जो आपका लिबर्टी है, जो आपका फ्रीडम है, फ्रीडम को क्या करते हैं जो सकारात्मक स्वतंत्रता वाले, कि वहाँ पे बोलते हैं कि सकारात्मक स्वतंत्रता के अंदर लोगों के पास सामाजिक आर्थिक अधिकार होंगे, समानता का अधिकार होगा, न्याय का अधिकार होगा, किसके साथ गलत नहीं होना चाहिए, सबको इक्वलिटी का राइट होगा, ये सब होना चाहिए। और व्यक्ति और समाज को उस सिस्टम को चेंज करने का राइट होगा जो उसके लिए सही नहीं है। समाजवादी तथा उदारवादी लेखकों की आलोचना के परिणाम स्वरूप अस्तित्व में आई थी ये दोस्तों लिए पॉजिटिव लिबर्टी, ठीक है कि नहीं भाई स्टेट ही सब कुछ कर सकता है, सोसाइटी में लो एंड ऑर्डर बना के रख सकता है, ठीक है। सकारात्मक स्वतंत्रता के समर्थक की अगर मैं बात करूं, जो इसके मेन मेन क्या थिंकर्स हैं, जो इसके सपोर्टर हैं, टी एच ग्रीन, बोसांके, होन हाउस, दोस्तों इसको होब हाउस कहा जाता है, ठीक है, Hobhouse, Lindsay, Barker, Laski, MacIver, J J Rousseau, ये सभी के सभी पॉजिटिव लिबर्टी के सपोर्टर हैं, ठीक है। अगर मैं आज कंटेम्प्रेरी में बात करूँ तो मैकफरसन, जॉन रोल्स और बर्लिन, इन सभी थिंकर्स के नाम आप सभी को याद होने बहुत जरूरी है, ठीक है, आपको याद होने बहुत जरूरी है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है, आ, हाँ यहाँ पे दोस्तों इंग्लिश में भी समझा दिया Rousseau was a supporter of positive freedom, है ना। He emphasized that true freedom can be achieved only by following moral laws. क्या कहता है रूसो? सकारात्मक स्वतंत्रता का समर्थक था ये। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि नैतिक कानूनों को पालन करके ही जो मोरल लॉज होते हैं, जो लोगों की भलाई के लिए हैं, जो लोगों की डेवलपमेंट के लिए हैं, लोगों को प्रोग्रेस के लिए हैं, वो सोसाइटी के लिए मतलब देख के बनाए गए हैं, नीडफुल है वो। अगर उनका दोस्तों हम फॉलो करें, उनको फॉलो करें, तो ये हमारा क्या होता है, पॉजिटिव लिबर्टी होता है, ठीक है। यस मनीष दीक्षित जी, मैं भी भाई आपका बिग फैन हूँ, ठीक है, पॉजिटिव लिबर्टी होता है। नेक्स्ट क्या है यहाँ पे, हर्बर्ट मैकवरिज, जितने भी थिंकर्स आएँगे याद रखना आपको, ये सबके साथ पॉजिटिव लिबर्टी की बात कर रहा हूँ मैं, है ना। हर्बर्ट मैकवेरिज क्या कहते हैं, स्वतंत्रता की सकारात्मक अवधारणा का समर्थन किया इन्होंने। उनका मानना था कि मजदूर वर्ग इसके वास्तविक लक्ष्य को देखने को असमर्थ है।
हर्बर्ट मैकवर्ज ने एक बात कही है कि पॉजिटिव लिबर्टी के अंदर क्या होता है कि जो मजदूर वर्ग होता है वो पॉपुलेशन ज़्यादा होने के कारण अमीर लोग, क्या कहीं दोस्तों कहें तो हम मजदूर जो लेबर क्लास है वो कहीं ना कहीं दोस्तों बिजनेसमैन लोग उनका एक्सप्लोटेशन कर रहे होते हैं। तो इस तरीके से पॉजिटिव लिबर्टी के अंदर जो मजदूर वर्ग है इसको फायदा नहीं मिलता, ये कहना है हर्बर्ट मैकवेर्ज का। किसका कहना है? हर्बर्ट मैकवेर्ज का। Has also supported the positive concept of freedom. He believed that the working class is unable to see its true goal. Next है जॉन रोल्स। तो ये जॉन रोल्स है, इनकी थ्योरी काफी बेहतर मानी जाती है कंटेम्प्रेरी पीरियड के अंदर, कंटेम्प्रेरी समकालीन वर्ल्ड के, समकालीन समय, ठीक है। मेरी वॉइस स्लो आ रही है, आप बताइए मेरी वॉइस कैसे आ रही है? आप बताइए मेरी वॉइस कैसे आ रही है? चलिए बिल्कुल वेरी गुड। दोस्त मैं क्या करूँ, मैं, मैं बिल्कुल स्लो बोल रहा हूँ ताकि बिल्कुल स्मूथली समझाऊँ आप सभी को, ठीक है। मैं बिल्कुल स्मूथली समझा रहा हूँ, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, सही है सर, क्लियर है। चलिए हाँ, मैं बिल्कुल बिल्कुल धीरे धीरे समझा रहा हूँ, राम राम से, बड़ा मजा आता है अच्छा समझने। ये है दोस्तों जॉन रोल्स, जॉन रोल्स ये है। इनका क्या कहना है कि यदि स्वतंत्रता की अधिकतम वृद्धि की मांग को ठोस बनाना है तो इसे कुछ मूलभूत स्वतंत्रता में विभाजित किया जाना चाहिए, जैसे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, समुदाय के निर्माण और आगे बढ़ने की स्वतंत्रता, व्यवसाय और जीवन की स्वतंत्रता आदि। यानी कि इनका कहना है जॉन रोल्स का क्या कहना है, अ थ्योरी ऑफ जस्टिस। दोस्तों जॉन रोल्स हैं, इनकी बुक आई थी 1971 की पास, पास की बुक है, और इनकी बुक का नाम था अ थ्योरी ऑफ जस्टिस। क्या नाम था इनकी बुक का नाम? जॉन रोल्स की दोस्तों बुक का नाम था अ थ्योरी ऑफ जस्टिस। 1971 में दोस्तों ये बुक आई थी। ये बंदे हैं दोस्त, इन्होंने अपनी इस बुक के अंदर क्या कहा था, इन्होंने इस बुक के अंदर ये कहा कि अगर फ्रीडम का दोस्तों जो राइट है उसको और ज्यादा मतलब कि मजबूत बनाना है, है ना, उसको क्या कहना है, उसको और ज्यादा मजबूत बनाना है, है ना। क्या कह रहे हैं ये देखो, if the demand for maximum increase of freedom, है ना, इज टू बी सॉलिडिफाइड, अगर इसको दोस्तों सॉलिडिफाइड करना है, बहुत मजबूत बनाना है, तो क्या करना चाहिए, हमें राइट टू फ्रीडम को और ज्यादा डिवाइड करना चाहिए और इसमें कुछ पार्ट्स को जोड़ देना चाहिए ताकि फ्रीडम को राइट से काफी important हो जाए लोगों को। अब दोस्तों उसमें क्या क्या जोड़ना चाहिए, ये कहते हैं उसके अंदर फ्रीडम ऑफ स्पीच जोड़ दो, फ्रीडम टू बिल्ड जोड़ दो, एंड मूव कम्युनिटीज, सभी लोगों के दोस्तों क्या लोग अपना विकास कर सकते हैं, freedom of business and lifestyle जोड़ दो। अब दोस्तों कहीं ना कहीं इन सभी पार्ट्स को फ्रीडम का एक पार्ट बनाया गया और आगे चल के दोस्तों कहीं ना कहीं सभी देशों ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इन सभी बातों को शामिल भी किया, जैसे इंडिया के अंदर भी है, ऑलमोस्ट कंट्री के अंदर, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्लियर। हाँ, जॉन रोल्स के दोस्तों एक बात और है जो मुझे काफी अच्छी लगती है, ये दोस्त यहाँ पे तो नहीं है, वो काफी सारे बुक्स में दी भी नहीं जाती है। जॉन रोल्स ने एक बात कही थी कि अगर एक्चुअल में लिबर्टी सभी को पहुंच, सभी को देना है, अगर लिबर्टी सभी को प्रोवाइड करना है ना, तो इन्होंने क्या कहा कि मान लो एक साइकिल है, इन्होंने क्या कहा दोस्तों, मैं बात बता रहा हूँ पहले आपको इनकी, जॉन रोल्स की। मान लो दोस्तों एक साइकिल है, मुझे तो मेरी को साइकिल बनाना तो नहीं आता यार, लेकिन मैं फिर भी कोशिश करता हूँ बनाने की, है ना। पता नहीं यार साइकिल कैसे बनता है यार, बट कोशिश कर रहा हूँ बनाने की, ठीक है। मैं इन्होंने एग्जाम्पल दिया था, है ये साइकिल का एग्जाम्पल देखिए, साइकिल कैसे बनता है यार। यहाँ पे शायद दो हैंडल होते हैं, है ना, ये शायद सीट होता है, यहाँ पे बंदा बैठा हुआ है ना, ऐसे होता है शायद, शायद दोस्तों बस समझ जाना यार, है ना, ये बंदा, और यहाँ पे मान लो एक बंदा बैठा हुआ है दोस्तों, ये पूरा साइकिल को चला रहा है। <laughs> दोस्तों भाई मेरी ड्राइंग थोड़ी गंदी है यार, मुझे पता नहीं कैसे बनाते हैं, ठीक है ठीक है ठीक है। चलिए वो दोस्तों ये क्या है दोस्तों, ये साइकिल है, ये साइकिल है, ये मोटरसाइकिल है, समझ नहीं आ रहा क्या है, लेकिन जो भी है ठीक है। अब देखो क्या हुआ है, जॉन रोल्स कहता है कि ये देखो ये हर साइकिल के अंदर एक चैन होता है जो घूमते रहती है। चैन क्या होती है, घूमते रहती है। अगर चैन की एक कड़ी भी टूट जाए, यानी दोस्तों चैन का सिर्फ एक टुकड़ा भी टूट जाए तो पूरा चैन किसी काम का नहीं है, यानी कि एक चैन के टूटने से वो पूरे चैन पे इफेक्ट डाल रहा है, समझे दोस्त यहाँ पे। इसी तरह के जॉन रोल्स क्या कहता है यहाँ पे दोस्तों, जॉन रोल्स क्या कहता है, अगर साइकिल एग्जांपल देखिए, जैसे चैन का एक टुकड़ा टूटने पर पूरे चैन पे इफेक्ट डालता है, वो फिर साइकिल पूरी खराब हो जाती है। इसी तरीके से सोसाइटी के अगर सबसे जो मिनिमम पर्सन है दोस्तों, जो ऐसे लोग जो बिल्कुल ही गरीब हैं, पिछड़े हैं, बैकवर्ड हैं, अगर सोसाइटी के अंदर उनको ज्यादा हेल्प नहीं की ना दोस्त, तो ऐसे ही लोग सोसाइटी के अदर पर्सन पे भी इफेक्ट डालेंगे, समझे, वो गलत इफेक्ट हो सकता है। कैसे? अब भाई किसी के पास खाना पीना नहीं होगा, कमाने का साधन नहीं होगा, तो अब क्या करेगा वो? वो आपके हमारे जैसे घर में चोरी करने तो आएगा, समझे यहाँ पे। तो जॉन रॉल्स क्या कहते हैं कि अगर आपको अच्छे से यानी कि लिबर्टी को सभी लोगों तक तो प्रोवाइड करना है, तो सोसाइटी के जो सबसे बैकवर्ड लोग हैं उनको मैक्सिमम दो, और जो जिनके पास पहले से रिसोर्सेज हैं उनको मिनिमम दो। क्लियर है? Did you get my point? चलिए आई होप कि आप समझ गए होंगे कि क्या कहना चाह रहे हैं यहाँ पे कौन, जॉन रोल्स, ठीक है। हाँ ये तो दोस्तों बात हो गई थी लिबर्टी की, किसकी, पॉजिटिव लिबर्टी की। ये बात हो गई पॉजिटिव लिबर्टी की। सिंपल बात यह है कि सोसाइटी के अंदर क्या करना है क्या नहीं करना है, आप जो चाहो वो कर सकते हो, बट आपके वजह से किसी और के ऊपर गलत इफेक्ट ना पहुंचे। क्लियर है? ये कहना है किसका, ये कहना है आपके पॉजिटिव लिबर्टी का। अगर गलत इफेक्ट पहुंचती है तो सरकार का डंडा आएगा और डंडा आपके अंदर दे दिया जाएगा, यानी कि सरकार आप पे रोक लगाएगी।
जॉन रोल्स का क्या कहना है, देखो जेएस मिल का दोस्तों ये समझ में आ गया यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे एक जॉन रोल्स है, जॉन रोल्स के बारे में दोस्तों अभी हमने ऊपर पढ़ा था ना, जॉन रोल्स कहाँ है भाई, जॉन रोल्स कहाँ है बेटे, बारह जा बारह जा, कहाँ है जॉन रोल्स, अरे अरे ये रहा दोस्तों जॉन रोल्स, दोस्तों जॉन रोल्स ये रहा। जेएस मिल कहाँ है, जेएस मिल के बारे में पढ़ा भी हमने कहीं? चलो दोस्तों मैं आपको ऐसे ही बताता हूँ, शायद हमने इसमें पढ़ा नहीं लग रहा है जो जेएस मिल के बारे में, है ना। जैसे तो जेएस मिल ने भी एक बात कहा था कि जेएस मिल ने क्या कहा था, है ना, जेएस मिल ने कहा था, किसने, जेएस मिल। अभी दोस्तों जेएस मिल के व्यूज भी पढ़ेंगे हम नेक्स्ट पार्ट के अंदर। जेएस मिल ने क्या कहा था कि इंसान जो चाहे वो काम कर सकता है, लेकिन इंसान के द्वारा जो काम किए जा रहे हैं उसका गलत इफेक्ट किसी और पे ना पड़े तो इंसान कर सकता है। अगर इंसान के काम से किसी और पे गलत इफेक्ट पड़ता है तो स्टेट आएगी और ऐसे बंदों को काम करने से रोकेगी। यही में, यही एक एक्चुअल लिबर्टी है, ऐसा जेएस मिल का मानना है। ओन लिबर्टी अपनी बुक के अंदर दोस्तों ये सारी इसने बातें कही थी। तो आप पॉजिटिव लिबर्टी के अंदर जेएस मिल के विचार को भी डालोगे, ठीक है। एक अलग से सेपरेट क्लास लूंगा मैं जेएस मिल के थॉट्स के ऊपर, जेएस मिल ने क्या कहा था, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। तो जेएस मिल ने कहा कि सेल्फ रिगार्डिंग अदर रिगार्डिंग, ठीक है दोस्त, यहाँ पे समझना जेएस मिल ने क्या कहा। जेएस मिल के द्वारा जो थ्योरी दी गई वो पहली है other regarding, other regarding and दूसरी है self regarding, self regarding. Other regarding का, सेल्फ रिगार्डिंग का मतलब यह है कि इंसान जो भी काम करे, वो कुछ भी करे, वो जाके साला सुसाइड कर ले, मर जाए, वो कोई लेना देना नहीं, यानी कि वो काम जो कर रहा है अगर उसके काम करने से उस, सिर्फ उसी के ऊपर प्रभाव, सिर्फ उसी के ऊपर इफेक्ट पड़ रहा है, तो ऐसे काम पे कोई रुकावट नहीं होगी, वो चाहे वो कर ले, ठीक है। इसी कारण से दोस्त, इस विचार के कारण इसको Negative Liberty में डाल दिया। दोस्तों कोई सुसाइड कर रहा है तो सुसाइड तो गलत है यार, है ना, तो कहीं ना कहीं तो कोई सुसाइड करेगा तो कानून उसको रोकेगी नहीं, तो दोस्तों ये गलत है यहाँ पे। तो जेएस मिल के द्वारा दोस्तों ये जो थ्योरी दी गई सेल्फ रिगार्डिंग वाली, जो वो काम करे अगर उसका इफेक्ट उसके ऊपर ही पड़ रहा है, जिसको सेल्फ रिगार्डिंग है, सेल्फ पे खुद पे पड़ रहा है, तो वो जो चाहे वो कर सकता है, ठीक है। बट याद रहे इसी कारण से इसको हमने Negative Liberty में डाल दिया, लेकिन इसके इस थ्योरी के कारण इसको हमने पॉजिटिव में भी डाल दिया। इसमें क्या कह रहा है, अब वो इंसान जो काम कर रहा है अगर उसके काम से किसी और पे कोई गलत इफेक्ट पड़ता है, कोई गलत इस तरीके से कोई प्रभाव पड़ रहा है जिसके वजह से उसकी फ्रीडम पे कोई खतरा है, जिसको कह रहे हैं दोस्तों अदर रिगार्डिंग, यानी कि एक व्यक्ति के काम से किसी दूसरे व्यक्ति को नुकसान हो रहा है, अदर रिगार्डिंग, तो इस कंडीशन में स्टेट आएगी और इस व्यक्ति को रोक देगी वो काम करने से, ताकि इसको कोई दिक्कत ना आए। Is that clear? इसको बोलते हैं अदर रिगार्डिंग। ये बात इसकी सही मानी गई और इस वजह से इसको डाल दिया गया पॉजिटिव लिबर्टी के अंदर। तो एक ऐसा पहला थिंकर है जेएस मिल जिसको पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों लिबर्टी में काउंट किया जाता है। क्लियर है?
ठीक है, चलिए दोस्तों क्या बात है, बहुत इंटेलिजेंट है यार, बहुत इंटेलिजेंट। हाँ दोस्तों जहाँ तक तो हमारा हो गया। अब बात करते हैं हम Negative Liberty की। पॉजिटिव दोस्तों पढ़ लिया हमने, पॉजिटिव में कोई डाउट नहीं है आप सभी के। अब दोस्तों नेगेटिव की बात करें हम, चलिए दोस्तों नेगेटिव का बात करते हैं। देखो नेगेटिव मैंने आपको समझा दिया, नेगेटिव का मतलब ही होता है नकारात्मक, ऐसा काम जो आप चाहो वो सब काम आप कर सकते हो, whatever you can do, but याद रहे उस काम को करने पे आपको कोई भी रुकावट नहीं होगी। Absence of restriction, that is known as negative liberty, यानी कि आपके काम में सरकार या स्टेट का कोई भी इंटरफेयर ना होना ही Negative Liberty कहलाता है। आते हैं दोस्तों टॉपिक पे, समझते हैं क्या ऐसा कहा जा रहा है, ठीक है। देखो पहले Negative Liberty के हम थोड़ा एस्पेक्ट्स को समझते हैं। इसमें दोस्तों काफी ज्यादा थिंकर्स आएंगे, अभी समझेंगे हम क्या क्या कौन कौन थिंकर्स आ रहे हैं। Negative aspects of liberty means absence of restriction. क्या है एब्सेंस ऑफ रेस्ट्रिक्शन? आप जो चाहो वो करो, प्रतिबंधों का अभाव है, जो चाहो वो करो, यहाँ पे आपके ऊपर कोई भी प्रतिबंध नहीं होगा, कोई भी रुकावट आपके ऊपर नहीं होगा। This aspects implies that there should be no limits और कंट्रोल इंडिविजुअल लिबर्टी, यानी दोस्तों कोई भी लिमिट, लिमिट्स और कंट्रोल नहीं होना चाहिए। यानी दोस्तों आपके पास अनलिमिटेड लिबर्टी है, आपके पास अनलिमिटेड फ्रीडम है, आप जो चाहो वो कर सकते हो। क्लियर दोस्त, आप जो चाहो वो कर सकते हो, अनलिमिटेड फ्रीडम आपके पास है। बट याद रहे पॉजिटिव लिबर्टी के अंदर आपके पास जो लिबर्टी है या दोस्तों जो आपके पास फ्रीडम है वो लिमिटेड है। किसमें? पॉजिटिव में। तो उसके अंदर हम बोलेंगे लिमिटेड फ्रीडम, लेकिन नेगेटिव के अंदर आपके पास है अनलिमिटेड फ्रीडम। क्लियर दोस्तों, अनलिमिटेड फ्रीडम, अनलिमिटेड आपके पास से होता है यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है, आपके पास नो लिमिट्स एंड कंट्रोल, जो चाहो वो कर सकते हो, individual liberty. The supporters of this theory are Locke, है ना दोस्तों, लोक हो गया, मैकियावेली हो गया, है ना, एडमंड बर्क हो गया, थॉमस पेनी हो गया, बेंथम हो गया, स्पेंसर हो गया, है ना। ये सभी दोस्तों थिंकर, देखो दोस्तों यहाँ पे जेएस मिल, जेएस मिल का भी नाम आ गया, मैंने बताया था ना आपको जेएस मिल को नेगेटिव पॉजिटिव दोनों में डाला जाता है। तो इस तरह के दोस्तों ये सारे इसके थिंकर्स हैं। अभी इन दोस्तों क्या क्या कहा अभी इसके बारे में भी समझेंगे भी हम आगे चल के, अभी आपको अभी बताता हूँ मैं। The negative concept of liberty regulate in the hands of the individualist. हम हमारे जो स्वतंत्रता है ना, सॉरी दोस्तों माफ करना यार, मेरा फोन बज गया था यार। एंड दोस्तों आपको एक चीज समझना है यहाँ पे क्या, the, the negative concept of liberty regulate in the hands of the individualist, the state according to then is a necessary evil. अब दोस्तों यहाँ पे बहुत जरूरी बात है, सच समझना जो यहाँ पे बता रहा हूँ मैं, यहाँ पे दो जो Negative Liberty है ये क्या कहते हैं कि इंसान जो चाहे वो कर सकता है, अनलिमिटेड दोस्त आपके पास फ्रीडम होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे दोस्त जो एक बात इनकी होती है जिसके कारण से दोस्त ये पूरे के पूरे नेगेटिव कहलाते हैं। क्यों? ये बोलते हैं कि जो स्टेट है दोस्तों, जो स्टेट है वो नेसेसरी है, दोस्तों जो स्टेट है वो नेसेसरी है, यानी कि स्टेट जो है वो जरूरी है। जरूरी क्यों है? लॉज वगैरह को बनाने के लिए और सोसाइटी के अंदर लॉ एंड ऑर्डर बना के रखने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर बना के रखने के लिए क्या दोस्तों वो कानून को बनाता है इसलिए जरूरी है, और वो बुरा इसलिए है दोस्तों, वो इविल, वो बुरा इसलिए है क्योंकि वो लोगों के काम में रेस्ट्रिक्शन डालता है, लोगों के काम में रुकावटें डालता है। क्लियर दोस्तों यहाँ पे did you get my point? क्या कहता है यहाँ पे, जो Negative Liberty के सब सपोर्टर जो है वो कहते हैं कि जो स्टेट है वो नेसेसरी भी है और इविल यानी कि वो बुरा भी है। यहाँ पे आपको ये समझना होगा। क्लियर है? It must not interfere with the natural liberty of individuals. तो इनका ये कहना है कि दोस्तों जो स्टेट है वो बिल्कुल भी इंटरफेयर ना करे लोगों के लिबर्टी, जो इंडिविजुअल दोस्तों जो राइट है लोगों का, उसमें बिल्कुल भी इंटरफेयर नहीं करना चाहिए लोगों को। ठीक है, चलिए, the state should not impose restriction. Simple बात सोचो ये कि जो आपके डिस्टेंस वगैरह जो रेस्ट्रिक्शन होंगे, यानी कि लोगों के ऊपर वो कुछ भी थोप नहीं सकता, लोग जो चाहे वो अपने मर्जी से करेंगे। On the individuals that government is the best which governments the least. यानी कि दोस्त इनका कहना है कि सबसे बेस्ट गवर्नमेंट वही होगी जो कम से कम शासन करेगी, जो शासन या दोस्तों वो काम वो कम से कम करेगी, यानी कि गवर्नमेंट का काम सिर्फ वहीं तक होगा कि सिर्फ लोगों को प्रोटेक्शन दे, बस लोगों को सिर्फ सुरक्षा दे, पुलिस व्यवस्था बनाए रखे, ठीक है, बस बाकी काम लोग खुद ही कर लेंगे। पॉलिटिकल सेक्टर में लोग इंडिपेंडेंट हैं, वो जो चाहे वो करे, है ना। इकोनॉमिक सेक्टर के अंदर स्टेट का कोई भी फंडा नहीं आएगा। स्टेट के अंदर क्या होगा, ये डिमांड और सप्लाई के द्वारा किया जाएगा, यानी कि किसी भी गुड्स का प्राइस क्या होगा ये डिमांड और सप्लाई बेस करेगा। अगर डिमांड ज्यादा है तो प्राइस भी ज्यादा होगी, अगर डिमांड कम है तो उसकी प्राइस हमें कम करनी पड़ेगी। क्लियर है? इस तरीके से होगा दोस्तों। ये जो है ये एडम स्मिथ के द्वारा देखे थे, कौन से द्वारा? एडम स्मिथ दोस्त, इकोनॉमिस्ट के दोस्तों फादर भी माना जाता है एडम स्मिथ को। इन्होंने दोस्तों इंडिविजुअल थ्योरी दी थी एक। इन्होंने कहा था कि जो स्टेट है वो एक लेजिस्फेयर की थ्योरी अपनाएगा। लेजिस्फेयर का मतलब क्या होता है कि इकोनॉमिक सेक्टर के अंदर स्टेट का इंटरफेयर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, पॉलिटिकल सेक्टर में भी नहीं होना चाहिए, सोशल सेक्टर में भी नहीं होना चाहिए। इस तरीके से कुछ भी तरीके से भी कोई भी इंटरफेयर गवर्नमेंट नहीं करेगी। तो हम क्या कहते हैं कि सबसे अच्छी गवर्नमेंट वही है जो सबसे कम शासन करती है। The government is the best which governs the least, which governs the least, जो कम से कम शासन करती है। क्या है? As long as an individual does not deprive. अब दोस्तों यहाँ पे क्या deprive others of their liberty, यानी दोस्तों सिंपल बात यह है कि हम क्या हम हमारे पास बिल्कुल बिल्कुल अनलिमिटेड फ्रीडम होगी। कितनी होगी? हमारे पास अनलिमिटेड फ्रीडम होगी। He is free to do what he wants. ये दोस्तों काफी important लाइन है। फिर दोस्तों ये काफी important लाइन है, he is free to do but he wants. वो सब कुछ कर सकता है दोस्तों, या वो वो सब करने में दोस्तों फ्री है जो वो करना चाहता है, वो करना चाहता है। अब दोस्तों यहाँ पे कुछ थिंकर्स हैं जिनके आपको नाम याद रखना है। हर्बर्ट स्पेंसर नकारात्मक स्वतंत्रता के पक्षपाती थे। हर्बर्ट स्पेंसर नकारात्मक स्वतंत्रता के पक्षपाती थे। जो सबसे पहले जो थिंकर वो हर्बर्ट स्पेंसर है, जो कि नकारात्मक स्वतंत्रता, जो Negative Liberty के सपोर्टर है। उनका कहना है कि समाज में केवल योग्यतम को जीवित रहने का अधिकार है। वाह भाई वाह, अरे वाह भाई, क्या भांग चढ़ा के इसने थ्योरी दी है भाई। Herbert Spencer was biased towards negative liberty. He says that only the five, जो फिटेस्ट लोग हैं, है ना, जो फिटेस्ट बिल्कुल फिट लोग हैं, जिनको कोई बीमारी नहीं है, जो बिल्कुल अच्छे हैं, उनको have the right to survive in society. वाह भाई, हर्बर्ट स्पेंसर का ये कहना है कि जो इंसान बिल्कुल ही ठीक है, ना उसको कोई बीमारी है, ना उसको चिकारी है, ना है ना, ना वो बिस्तर पे लेटा हुआ नहीं होना चाहिए, वो बिल्कुल तंदुरुस्त होना चाहिए। ऐसा लोग जो बिल्कुल ही तंदुरुस्त लोग हैं, ऐसे लोग जो बिल्कुल तंदुरुस्त लोग हैं, ऐसे लोगों को सिर्फ जीने का अधिकार है। ये कौन कह रहा है? हर्बर्ट स्पेंसर कह रहा है। ऐसे लोग जो किसी काम के नहीं है, जो जो बिस्तर पे लेटे वाले हैं या जो बीमार है, ऐसे लोगों को मर जाना ही अच्छा है। कौन कह रहा है ये? हर्बर्ट स्पेंसर कह रहा है। इसी को दोस्तों इस कारण से इसको किसमें, Negative Liberty में डाला गया है। किसमें डाला गया है? Negative Liberty में डाला गया है। अब दोस्तों मान लो कि आप में से कोई बीमार है, है ना, तो आप बीमार हो तो आप किसी काम के नहीं हो, आपको फेंक देना चाहिए, आपका मर जाना ही अच्छा है। कौन कह रहा है? हर्बर्ट स्पेंसर कह रहा है। दोस्तों इसने एक थ्योरी और दी थी, इसने क्या कहा था कि मान लो कि हमने दो पौधे लगाए, है ना, हमने दो पौधे लगाए, है ना, एक पौधा हमने दोस्तों दोनों में बराबर पानी, इक्वल पानी डाला था। एक तो दोस्तों बनकर बड़ा हो गया बहुत ज्यादा और एक छोटा ही रह गया, ये बड़ा नहीं हुआ। तो ऐसे में दोस्तों ये अपनी गलती से बड़ा नहीं हुआ है, ये भाई इसमें योग्यता योग्यता थी बड़ा होने की, तो ये बड़ा हो गया। तो स्टेट को भी चाहिए कि स्टेट सिर्फ उन्हीं लोगों की हेल्प करे जो सच में आगे जा सकते हैं। ऐसे लोगों को स्टेट छोड़ दे, है ना, ऐसे लोग जो देश के काम ही नहीं है उसको छोड़ दे, हटाए दी सरकार, ठीक है। ये कौन कह रहा है? ये कहना है हर्बर्ट स्पेंसर का। दोस्तों इतनी वाहियात थ्योरी इसने दी है, जिसके कारण से इसको Negative Liberty में डाला जाता है। किसमें? Negative Liberty में डाला जाता है। क्लियर है? चलिए I hope कि आप समझ रहे हो मेरी बात में कहने का चाहता हूँ। अब दोस्तों मिल आता है, जीएस मिल आता है, ओन लिबर्टी वाला, ठीक है। मिल क्या कहता है कि राज्य को व्यक्ति की व्यक्तिगत गतिविधियों में हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं है। वही वाली बात है सेल्फ रिगार्डिंग वाली, कि व्यक्ति यानी कि इंडिविजुअल रूप से इंडिविजुअली इंसान जो चाहे वो कर सकता है, स्टेट कोई भी इंटरफेयर नहीं करेगा उसके काम के अंदर, ठीक है। है? क्या कहता है मिल? स्टेट that, क्या कह रहा है ये? State does not have the right to interfere in the individuals person activities. Clear है? इंडिविजुअल रूप से कोई भी इंटरफेयर करने का दोस्तों कोई राइट नहीं है, ठीक है। अब थोड़ा दोस्तों चार्ट समझते हैं हम, ताकि हम समझ पाए यहाँ पे कि ये क्या डिफरेंस समझाने की कोशिश करते हैं यहाँ पे दोस्तों हम नेगेटिव एस्पेक्ट्स में और पॉजिटिव जो आपका लिबर्टी है उसके अंदर, ठीक है, नेगेटिव पॉजिटिव। सबसे पहले क्या है, नकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ प्रतिबंधों का ना होना है। दोस्तों नेगेटिव में क्या कहा जाता है कि बिल्कुल भी एब्सेंस ऑफ रेस्ट्रिक्शन, यही आपका Negative Liberty है। एंड पॉजिटिव क्या है, सकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ है प्रतिबंधों का अभाव नहीं है, यानी कि इसमें क्या है, नकारात्मक के अंदर क्या है, प्रतिबंधों का ना होना, एंड सकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ क्या है, प्रतिबंधों का अभाव, यानी कि प्रतिबंध इसके अंदर होते हैं आपके पास रेस्ट्रिक्शन, जो जरूरी रेस्ट्रिक्शन, जरूरी जो प्रतिबंध है, है जो भी जहां पे लगता है कि हाँ यहाँ पर रेस्ट्रिक्शन होना चाहिए तो दोस्तों वहां पे रेस्ट्रिक्शन होगा, ठीक है, ये आपका पॉजिटिव हो गया। नकारात्मक स्वतंत्रता में राज्य का व्यक्ति पर बहुत सीमित नियंत्रण, मैंने आपको बताया दोस्त सबसे अच्छी सरकार कौन है जो कम से कम शासन करती है, लीस्ट गवर्नमेंट, है ना। यहाँ पे आपका है नेगेटिव इसलिए माना गया है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सबसे अच्छी सरकार उसको माना गया है जो व्यक्ति के लिए सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल रूप से कार्य करे, उनके सोशल वेलफेयर के लिए काम करे और इस चीज के लिए वो उसमें इंटरफेयर भी कर सकता है, लोगों के काम में इंटरफेयर भी कर सकता है। दोस्तों सिंपल आपको यहाँ पे ये बताना है। नकारात्मक स्वतंत्रता का अनुसार यहाँ पे क्या है, वह सरकार सर्वोत्तम है, वह सरकार सबसे अच्छी है जो कम से कम शासन करती है, Negative Liberty के अकॉर्डिंग। सकारात्मक स्वतंत्रता के अनुसार राज्य को नागरिक के कल्याण हेतु सभी क्षेत्रों में कानून बना के हस्तक्षेप करने का राइट दिया गया है, किसी भी सेक्टर में, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, कल्चर, चाहे कोई सा भी सेक्टर हो, ठीक है, सरकार वहां पे कानून बनाएगी और इंटरफेयर करेगी जो लोगों के अधिकार या उसके उनके विकास के लिए जरूरी है। मान लो दोस्तों एक ऐसा ग्रुप है, उन ग्रुप के लिए कानून बनाना पड़ेगा उन सभी के विकास के लिए, तो सरकार उनके लिए कानून बनाएगी, सिंपल है, है ना। एंड स्वतंत्रता के नकारात्मक पहलू के अनुसार कानून व्यक्ति की स्वतंत्रता में बाधा पहुंचाता है, यानी कि जो Negative Liberty ये क्या कहते हैं, जो कानून है ना दोस्त, कानून जो लॉज वगैरह होते हैं, ये इंडिविजुअल पर्सन के काम, उनके वर्क में क्या करता है, रुकावटें देता है, ठीक है, रुकावट है ये, ठीक है, जो रेस्ट्रिक्शन है ये। सकारात्मक पहलू के अनुसार कानून व्यक्ति की स्वतंत्रता में वृद्धि करता है, कानून के द्वारा क्या होता है, हमारी फ्रीडम में इंक्रीजमेंट आती है, ये कहता है पॉजिटिव लिबर्टी। नेगेटिव क्या कहता है, स्वतंत्रता के सकारात्मक नकारात्मक जो पहलू इसके अनुसार व्यक्ति के जीवन व संपत्ति के अधिकार सीमित हो जाते हैं। हमारी जो राइट टू लाइफ और जो राइट टू लिबर्टी प्रॉपर्टी है, ये कहने का लिमिटेड हो जाते हैं अगर कानून बनाया जाए यहाँ पे, ठीक है, नेगेटिव में। सकारात्मक में क्या कहता है, ये कहता है कि व्यक्ति का जो संपत्ति का जो अधिकार है दोस्त, इसमें सीमित कर सकता है सरकार चाहे तो। मान लो दोस्तों कोई पब्लिक सेक्टर में सरकार को कुछ करना है और ये दोस्तों जमीन किसी और की है, तो सरकार उसे जमीन ले सकती है, ठीक है, लेकिन Negative Liberty के अंदर सरकार नहीं ले सकती, यहाँ पे सरकार को कोई राइट नहीं दिया जाता नेगेटिव के अंदर। लेकिन यहाँ पे याद करो दोस्तों, हमारे पास सात फंडामेंटल राइट्स हुआ कर हुआ करते थे। 1978 के अंदर मोरारजी देसाई की सरकार ने राइट टू प्रॉपर्टी को हटा दिया कॉन्स्टिट्यूशन से। क्यों? क्योंकि दोस्तों सरकार किसी की दोस्तों कोई प्रॉपर्टी लेती तो दोस्तों सरकारी जो रेट होता है उसके तहत उसको पैसे दिया जाता, मुआवजा दिया जाता, जो कि काफी कम हुआ करता था। तो सरकार से दोस्तों जो भी कुछ लेता, सरकार किसी से कोई जमीन लेती, कोई लैंड्स वगैरह लेती, तो दोस्त ये एक फंडामेंटल राइट्स था। फंडामेंटल राइट्स क्या कहता है कि कभी भी किसी का राइट वायलेंस होगा तो वो सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। जो सरकार को ऐसे दिक्कत आ रही थी, भाई कुछ भी दिक्कत होता बंदा सब सुप्रीम कोर्ट में हो जाता, भाई सरकार ने मेरी जमीन छीन ली, सरकार ने मेरी जमीन ले ली, तो सरकार ने उसको ही हटा दिया। अब इससे क्या हुआ कि अब सीधे डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट नहीं जा, जा सकते, पहले हम जाएंगे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, फिर हाई कोर्ट, फिर सुप्रीम कोर्ट। इतने लंबे प्रोसेस में इंसान ऐसी जिंदगी अपनी काट देगा, इससे अच्छा वो कहीं और जमीन ले लेगा। समझे दोस्त? चलिए I hope क्या आप समझ रहे होगे। एंड दोस्त आप थोड़े जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे, पहले मैं उनको ही बता दूं यहाँ पे, did you get my point दोस्तों, क्लियर है ये? चलिए एंड जो यहाँ पे कह रहे हैं it defines and depends. अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं, individuals life where to external, यानी कि दोस्तों यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि no external authority can interfere, कोई भी एक्सटर्नल अथॉरिटी नहीं होगी जो इंटरफेयर करे। नेगेटिव ये कह रहा है। पॉजिटिव क्या कह रहा है कि दोस्त इसके अंदर सम कंडीशन में क्या, यानी कुछ कंडीशन के अंदर जो नेसेसरी हो वहां पर रेस्ट्रिक्शन गवर्नमेंट कर सकती है सोसाइटी के अंदर। यहाँ पे दोस्तों क्या कह रहे हैं कि कंडीशन ऑफ द सोसाइटी, यानी कि यहाँ पे ऐसी कंडीशन है जहाँ पे सोसाइटी क्या है, सभी काम सोसाइटी से रिलेटेड है, स्टेट का वहां पे इंटरफेयर बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे क्या है दोस्तों, यहाँ पे कंडीशन सोसाइटी से रिलेटेड ही है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि सरकार यानी कि सोसाइटी प्लस गवर्नमेंट है, सोसाइटी प्लस गवर्नमेंट यानी कि सोसाइटी और स्टेट का अपना रिलेशन है, लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं, यहाँ पे रिलेशन है। इस वजह से दोस्तों स्टेट जो है वो सोसाइटी काम में भी इंटरफेयर कर सकती है, पॉजिटिव इंटरफेयर, नेगेटिव इंटरफेयर नहीं, है ना। इसलिए आपको ये बता रहे हैं सिंपल दोस्तों, वही सारे यहाँ पे पॉइंट दिए गए आइडियाज, आइडियाज को फैलाने के लिए। यहाँ पे दोस्तों इंसान का दोस्तों जन्म ही हुआ है किससे, फ्रीडम से, लेकिन यहाँ पे जो फ्रीडम है वो और आइडियाज के रूप में दिया जाता है लोगों को by the government, by the state. This era comes into the personal domain of the individual. हमारा दोस्तों एक पर्सनल डोमेन है फ्रीडम के रूप में, है ना। इसमें क्या है, social domain of the individual, एक यानी कि इसके अंदर दोस्त किसको, एक इंडिविजुअल पर्सन को इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है। इसके अंदर इंडिविजुअल नहीं, इसमें पूरी सोसाइटी को इंपॉर्टेंस दिया जा रही है। क्यों? क्योंकि इंडिविजुअल पर्सन को मिला के पूरी सोसाइटी बनी पड़ी है। सोसाइटी का विकास, इंडिविजुअल पर्सन का विकास, इसमें ऐसा है ना। More negative liberty leads to more freedom. More जितनी, यानी कि नेगेटिव क्या कहता है, ये बोलता है कि जितनी ज्यादा फ्रीडम होगी उतना ज्यादा अच्छा होगा। लेकिन ये कहता है कि लिबर्टी होगी, लेकिन लिबर्टी आपको वहीं तक मिलेगी ताकि आपके काम से किसी और को कोई भी परेशानी या कोई भी प्रॉब्लम्स ना हो। इस वजह से आप पर रेस्ट्रिक्शन लगाना उचित है, ठीक है, सही है। इस तरीके से दोस्त आपको ये बताना होगा, नेगेटिव और पॉजिटिव में डिफरेंस बताना होगा। अब दोस्तों ये सब आप पूरा पढ़ लोगे तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि एग्जाम में लिखते कैसा, how to write answer in exam.
यूट्यूब पर सर्च करना है कि how to write answer in exam, आपको एक वीडियो मिलेगी, लिखो ऐसा आंसर ताकि टीचर भी दीवाना हो जाए। इस वीडियो पर दोस्तों क्लिक करना, पूरी वीडियो को देख डालना, इसको देख डाला तो लाइव झिंगा लाला, सच बता दूं दोस्तों आज भी। इसके बाद दोस्तों इस टॉपिक का जो, जो notes है आपको लिंक मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। साथ ही दोस्तों ये जो स्लाइड है ये आपके लिए काफी शॉर्ट notes का काम करने वाला है। तो दोस्त ये स्लाइड आपको मिलेगा जोश बढ़ाओ डॉट कॉम के ऊपर। I hope आपको ये टॉपिक काफी अच्छा लगा होगा दोस्तों। अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो थोड़ा लाइक करें, सब दोस्तों पे Share करें, ताकि इस तरह का माहौल और शिक्षा का माहौल सब जगह फ्री ऑफ कॉस्ट पहुंचाया जा सके। I hope कि दोस्तों चैनल पर नए तो चैनल को आपने Subscribe कर लिया होगा, Subscribe नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए, Share भी कीजिए ताकि और लोगों को इसके बारे में पता चले कि फ्री क्लासेस यहाँ पे हो रही है। दोस्तों मैं फिर आपको बिल्कुल लाइव पढ़ाता हूँ ताकि मजा आए पढ़ाने में। कैसे लगी दोस्तों आज की क्लास, नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है दोस्तों। चलिए, जय हिंद, जय भारत। हम्म।